पहाडिया ने आज अलवर में अपना पद भार ग्रहन किया पहाडिया करीफ सवाब 12 वजे अपने कारेले पहुँचे यहाँ एडियम पर्थम राम चरन शर्मा सेथ अन्ने करमचारियों अधिकारियों ने उनका स्वागत किया इसे पूर सरकीट हाउस में पहाडिया ने जिले के अधिकारियों से परिचलिया पहाडिया सवाई मादोपूर से इस्थानंतरित होकर अलवर आये हैं अलवर में रही जिलक लेक्टर आनंदी का पांच माहा से कम समय में ही इस्थानंतरन हो गया है आनंदी यहां से मनसूरी में आई एस अकैडमी में अतिरिक निदेशक के पद पर गई है अलवर पहुचने पर पहाड़िया पत्रकारों से भी रूब रूब हुए इस दुरान उनका कहना था कि अलवर जिले में बड़ते कोरोना संक्रमन के बड़ते मामलों पर अंकुष लगाना उनकी प्रात्मिक्दा होगी साथ ही उन्होंने कहा कि अभी यहां के इस्तती को समझ कर अधिकारियों से चर्जा कर आगे सभी को साथ लेकर काम किया जाएगा मेरी जानकारी में आया है कि कोरोना के विशे में कलेक्ट साथ आनन्दी जी ने और उनकी टीम ने बहुत अच्छा काम किया अभी भी काम करने के और आवेशक्ता है हमारी टीम के साथ साथ आप लोगों का और आम जनका सहोग बहुत अप्यक्सित है आप जान रहे हैं कि अभी ना तो फैक्सीन आई है और ना कोई मेडिसिन अभी तयार हुई है कोरोना को नियंद्रित करने के लिए मास्क ही एक सबसे बड़ा उपाय है यदि इस बीमारी से बचना है तो 98% किसे शुरुक्षा की गारंटी के वले मास्क देता है बाकी सोशल डिस्टेंस से बार बार साबोन और सेनिटाइजर से हाथ दोना भीड वले स्थानों पर नहीं जाना अनावश्य गुरुक्षे गर से बाहर नहीं निकलना जैसा कि राजसरकार का नारा है नो मास्क देता है